किसान साथियों नमस्कार। हर रोज की तरह मैं राजू राम राठौड़ आज आपको इस वीडियो में एक विशेष प्रकार की चर्चा कर रहे हैं जो कि एक अलग ही उत्पाद है। हर बार मैं आपको वेस्ट डिकंपोजर के बारे में वीडियो देता रहता हूँ, उसके परिणामों की चर्चा करता रहता हूँ। आज आपको मैं मेरे फार्म पर एक ऐसे उत्पाद की जानकारी दे रहा हूँ जो बहुत ही आपके लिए उपयोगी होगा। आप भी इसे बनाएं, उपयोग करें। और यह बहुतायत में पाया जाता है विस्तृत भारत में, अक्सर ग्रामीण इलाकों में, पहाड़ी इलाकों में, पठारी इलाकों में हर जगह यह पाया जाता है। यह है हिंगोनिया। इसको हिंगोट कहते हैं हमारी राजस्थानी आम भाषा में, लेकिन इसका हिंदी शाब्दिक अर्थ है हिंगोनिया। जो इस डिब्बी के ऊपर 10 लीटर डिब्बी के ऊपर हिंगोनिया एक्सट्रैक्ट लिखा है, इसके ऊपर ढक्कन में जो मैं आपको फल दिखा रहा हूँ, ये इसका अंदर का गुदा है, ये गल चुका है, इसके ऊपर खोल होता है। मित्रों, यह बहुत ही उपयोगी है फसल के लिए। और यह कैसे बनता है और मैंने कैसे बनाया और आप इसका उपयोग कैसे करेंगे, इसके बारे में मैं आपको बता दूं। देखिए, इस डिब्बी के अंदर जो झाग आए हुए देख रहे हैं, यह झाग है वेस्ट डिकंपोजर के साथ मैंने इसको बनाया था। जब पुराने ज़माने में साबुन वो सरफ डिटर्जेंट का प्रचलन नहीं था, तो हमारे पूर्वज या ग्रामीण पूर्वज इस पौधे, इस पेड़ के फलों को इकट्ठा करते थे और अपने सफ़ेद कपड़े जो पहनने में उपयोगी लेते हैं, कपड़ा कोई भी हो, वो इससे धोते थे। जब साबुन वो सर्फ का प्रचलन नहीं था, इसके धोने से कैसा भी दाग कपड़े के ऊपर वो निकल जाता था। तो इसका प्रयोग मैंने किया पत्तियों के ऊपर जम रही धूल, मौसम के परिवर्तन होने से, आंधी तूफान के चलने से ऐसे अदृश्य कण पत्तियों के ऊपर जम जाते हैं जो पत्तियों का प्रकाश संश्लेषण को रोक देते हैं, क्योंकि पत्तियों के अंदर छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, उन छिद्रों से ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं और पौधे अपना भोजन बनाते हैं। तो मित्रों, अगर आपके पास ये हिंगोनिया है, कहीं भी मिल जाए तो इसके फलों को इकट्ठा करें। एक इसको लेकर एक बात और भी है, हमने सुना है बुजुर्गों से, जो शिकारी लोग हैं, जो शिकारी बुजुर्ग शिकारी हमसे जो मिले, वो कहते हैं कि जब शिकार करने के लिए तीर और कमान का उपयोग किया जाता था तो तीर को आगे का नुकीला हिस्से को गर्म करके इस पेड़ की, जो इसका पेड़ होता है उसकी जड़ में ठोक देते थे। उसकी गर्मी से जो तत्व बनता था और इसका जो तत्व है वो उस गर्म तीर के नुकीले भाग पे लग जाता था, जिससे उनको शिकार करने में बहुत आसानी होती थी। अब पता नहीं इसके अंदर जहर होता है या नहीं, क्योंकि ऐसा प्रयोग हमने कभी करके नहीं देखा। ये बात शिकारी बुजुर्गों से हमने सुनी। पर इसका जो बेहतर परिणाम और बेहतर उपयोग आप किस तरह करें और मैंने किस तरह किया वो आप तक साझा कर रहा हूँ। दस लीटर की इस डिब्बी के अंदर, प्लास्टिक की डिब्बी के अंदर मैंने दो से ढाई किलो हिंगोनिया के पके फल छिलके सहित इसके अंदर डाल दिए थे। तकरीबन ये तीन महीने पुराना घोल हो गया है। तीन महीने तक इसको पड़ा रखने के बाद समय समय पर इसको हिलाता भी हूँ और इसके अंदर से एक्सट्रैक्ट निकाल के मैं हर स्प्रे वाली टंकी के अंदर मिलाकर इस्तेमाल करता हूँ। सौ लीटर स्प्रे पंप में मैं इसको 200 ग्राम डालता हूँ ताकि किसी भी फसल के ऊपर जब भी मैं स्प्रे करूँ थोड़ा तो गहरा स्प्रे करता हूँ ताकि उसके ऊपर जमे धूल के कण साफ हो जाए, क्योंकि ट्रैक्टर की जो स्प्रे पंप सेट होती है वो प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़िया देती है, तो स्प्रे करने में बहुत ही आसानी रहती है। और जब इसको पानी के अंदर डालते हैं तो पानी के अंदर के मैल को भी ये साफ करता है। वैसे वेस्ट डिकंपोजर भी सभी तरह के मैल को साफ करता है पानी के अंदर। इसको मिलाने से जो पत्तियों के छिद्र हैं वो खुल जाते हैं जल्दी, और पत्तियों के ऊपर जो जमी कोई भी तरह की डस्ट, कचरा, गंदी कोई भी चीज़ अगर पड़ी है वो स्प्रे करने से साफ होकर नीचे गिर जाती है, पत्तियां खुल जाती है, पत्तियों के रंध्र खुल जाते हैं और सूरज की रोशनी के साथ प्रकाश संश्लेषण अच्छा कर पाती है। आप भी हिंगोनिया के फल को इकट्ठा करें, बनाएं। ये घोल कभी खराब नहीं होता। इसकी जो अंदर की गिरी होती है वो कमर दर्द को भी ठीक करता है। यह एक आजमाया हुआ नुस्खा है। ये जो गुठली है, गुठली के अंदर से गिरी निकलती है लंबी सी, उस गिरी को कूट कर उसका पाउडर बनाकर दूध के साथ किसी को भी दें जिसकी कमर में दर्द हो तो दर्द ठीक हो जाता है, पूर्ण रूप से ठीक हो जाता है। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, पर वो आप वैद्य की सलाह से लें। आप इस तरह इस हिंगोनिया को इकट्ठा करें। अगर आप कपड़े धोने को लेकर इसका प्रयोग करें तो आप इसके कपड़े भी धो के देख सकते हैं। देखिए, मैं आपको क्लोजअपली दिखाने का प्रयास कर रहा हूं।
यह अब घुल गया है। इसके जो एक्सट्रैक्ट थे, इसके जो गुणधर्म थे, वो वेस्ट डिकम्पोजर के साथ मिल गए हैं। यह हिंगोनिया एक्सट्रैक्ट आप किसी भी फसल के ऊपर चौड़ी पत्तियों वाली अक्सर जो फसलें होती है उसके ऊपर परिणाम इसका बहुत बेहतर दिखता है, पत्तियां चौड़ी होती है। मैं हर घोल के साथ जो भी मैं मेरी फसल में घोल छिड़काव करता हूँ, उस घोल में मैं इसका उपयोग करता हूँ। आप भी उपयोग करें, हिंगोनिया इकट्ठा करें, रसायन मुक्त होवें, वेस्ट डिकम्पोजर का उपयोग अत्याधिक अत्याधिक करें। किसान साथियों से विनम्र एक निवेदन और चाहता हूँ, वेस्ट डिकम्पोजर के घोल को अधिक से अधिक किसानों तक बांटें और पुण्य का लाभ लेवें। कृष्ण चंद्रा जी के प्रयासों को सफल बनाएं। मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूं रसायन मुक्त होने के लिए और शुभकामनाएं देता हूं कि आपका भविष्य उज्जवल हो, आप रसायन मुक्त हो, परिवार को स्वस्थ रखें, देश को स्वस्थ रखें। इसी आशा के साथ तुम मुझे खेत दो, मैं तुम्हें रसायन से मुक्ति दूंगा और ऐसे कई तत्वों के बारे में रसायन मुक्त होने के पौराणिक तरीके आप तक पेश करूंगा। लगे रहिए मेरे साथ, बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए हर एक वीडियो को जो आपको रसायन मुक्त करने में आपको बहुत मदद करेंगे। धन्यवाद।